जैसे कि आप लोग जानते हैं टेक्नियन इसराइल इंस्टिटूट अफ टेक्नोलोजी के साइंटिस्ट ने एक कंसेप्ट तयार किया है जिसका नाम उन्होंने इंडियन मैथेमेटिशन रामनुजम के नाम पे डाला है तो चलिए जानते हैं ये कंसेप्ट क्या है उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे रामनुजम कोन थे अगर आप इस मूवी के बारे में जानते हैं दमयन हूनियो इंफिनिटी तो आप इनके बारे में बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं और जिन्होंने ये मूवी नहीं देखी या जिन्होंने रामनुजम का नाम पहली बार सुना मैं उन्हें बता दूं कि 22 December को हम National Mathematics Day celebrate करते हैं हम इन्ही के बर्डे के दिन हम National Mathematics celebrate करते हैं इन्होंने अपने 33 years के life span में 3900 से भी ज़्यादा formulas और identities की रचना की रामनुज़ मशीन है क्या? यह वास्ता में actual में एक मशीन नहीं बलकि ऐसा algorithm में जो बहुत एक अलग काम करता है जैसा कि हम computer में एक problem input करते हैं और algorithm से एक solution की निकलने की उमीद करते हैं रामनुज़ मशीन के साथ यह दूसरी तरीके से काम करता है for example, pi algorithm एक equation के साथ एक आएगा जिसमें infinite series होंगी जो exactly pi ही होंगी अब वो हम पर है कि हम उस equation को सही कैसे prove करेंगे यह algorithm श्री निवास रामनुज़म के जीवन के दोरान किये गए कामों करने के तरीके दिखाता है बहुत ही कम formal training के साथ उन्होंने उस समय के प्रसिद mathematics में अपना नाम सामिल किया यहां तक की वे England में fellow of royal society भी बने और Cambridge से research degree भी उन्होंने पाई उन्होंने अपने पूरे जीवन में novel equation and identities को समर्पित किया जैसे कि जो equation पाई की value निकाले जो एक mathematics expert ही कर सकते थे science especially mathematics की किसी भी ब्रांच में एक नई खोज की process तब होती है या guess जब वहाँ पे एक guess hypothesis यानि theory पहले हो paper example देते हैं जैसे कि unknown equation जो की algorithm ने निकाली थी जिसमें pi और e जैसे constant की value हो राम उन्हों जो machine proof दिये बीना hypothesis formula की value निकालता है हाला कि ये याद रखना होगा कि ये एक infinite series है और हम यानि इनसान एक finite number of terms को test कर सकते हैं इसलिए सवाल ये है कि क्या ये किसी भी point पे जाके fail हो सकता है बट researchers को नहीं लगता ये कहीं पे fail होगा प्रूव होने तक ये एक अनुमान यानि एक hypothesis ही है तो guys उमीद करते हैं कि आपको ये राम उन्हों जो machine क्या है समझ में आया होगा इसी तरीके से current affairs के topic को समझने के लिए हमारे channel को subscribe करें और वीडियो अपसंद आए तो grey button को blue जरूर करें के लिए जैहिंद